न मावा, न मलाई, न घंटों घिसने का झंझट, सिर्फ़ पंद्रह मिनट में बनाएँगे हलवाई जैसा गाजर का हलवा और स्वाद में भी लाजवाब। तो जी हाँ आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही आसान रेसिपी और टेस्ट में बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो सबसे पहले उसके लिए हम गाजर लेंगे। तो मैंने यहाँ एक के जी गाजर ली है, जिसको अच्छी तरह मैंने छील लिया है और ऊपर नीचे से काट लिया है। तो अब हम इसको कद्दूकस नहीं करेंगे, हम इसको नॉर्मल जैसे सब्ज़ी बनाते हैं ना, उसी पीसेस में काट लेंगे। तो इसी तरीके से आप सारी गाजर काट लीजिए। सारी गाजर हमने काट ली है। इसके बाद हम एक कुकर लेंगे और कुकर में हम दो टेबल स्पून घी डालेंगे, देसी घी, क्योंकि हम इसमें कोई भी मावा वगैरह का यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो देसी घी तो डालना बनता है। तो उसके बाद सारी गाजर जो काटी है उसको डालिए और दो मिनट तक अच्छी तरह चलाइए हाई फ्लेम पर। और उसके बाद आपको गैस का फ्लेम मीडियम करना है और कुकर का ढक्कन लगाकर इसमें आप दो सीटी लगने दीजिए और उसके बाद दो सीटी के बाद गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए। अच्छी तरह कुकर ठंडा हो जाए तो उसके बाद आपको कुकर का ढक्कन खोलकर आपको गाजर को चेक करना है। तो गाजर आपकी सॉफ्ट हो गई है। तो इस वक्त आपको इसको चेक करने के बाद आप इसको कढ़ाई में निकाल सकते हैं या फिर इसमें भी मैश कर सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह हमें एकदम मैश करना है और उसके बाद जब अच्छी तरह मैश हो जाए तो फिर आप इसे दूसरे बर्तन में निकाल लें या फिर इसमें भी बना सकते हैं, कोई झंझट नहीं है। तो मैं इसको क्या कर रही हूँ, दूसरी छोटी सी कढ़ाई में एक निकाल रही हूँ, क्योंकि ये एक किलो ही गाजर का हलवा है तो थोड़ा सा ही है। तो अब मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया और मीडियम फ्लेम पे कर दिया। तो इस स्टेज पे मैं इसमें दूध डालूँगी। तो आप इसमें फुल क्रीम भी डाल सकते हैं। मेरे पास इस समय काउ मिल्क था तो मैंने यहाँ टोटल तीन पाव काउ मिल्क डाला है। तो इसमें एक किलो गाजर में मैंने यहाँ मतलब आधा किलो से ढाई सौ ग्राम और ज़्यादा। तो इसको धीमी आंच पे अच्छी तरह पकने देंगे कंटिन्यू, दूध को रिड्यूस होने देंगे। जब काफ़ी हद तक फिफ्टी परसेंट दूध रिड्यूस हो जाएगा तो उस स्टेज पर मैंने यहाँ एक कप चीनी डाली। तो चीनी की मात्रा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप मीठा कम खाते हैं तो थोड़ा सा कम कर दें और अगर ज़्यादा खाते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा कर दें। तो ये देखिए हलवा हमारा रेडी है। तो बस इसके बाद हम सर्व करेंगे। तो इसमें कोई भी खोए वगैरह की ज़रूरत नहीं, क्योंकि टेस्ट में बहुत टेस्टी है। आप एक बार इस बार ज़रूर इस तरह बना के ट्राई करें। और देखिए मैंने थोड़े से हल्के से जो खरबूजे के बीज होते हैं वो पिस्ता से इसे गार्निश किया है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, नए हैं तो सब।